Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। जैसे कि आपको पता है कि इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विभिन्न भर्तियों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियां प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक नई शिक्षक भर्ती की। शिक्षक भर्ती के साथ साथ में कुछ और भी पद हैं, उनकी भी चर्चा करेंगे। तो वीडियो को आप लोग जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रही है। मेरे पास नोटिफिकेशन है और ये जो भर्ती निकली है वो जवाहर नवोदय विद्यालय नवोदय विद्यालय समिति से निकली, जिसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं। नोटिफिकेशन में बताया गया है कि कौन कौन से पद हैं, जैसे यहाँ पर पीजीटी के बहुत सारे पद हैं, यहाँ पर विषय लिखे हुए हैं और इसी तरीके से टीजीटी के पदों पर भी भर्ती होनी है और स्टाफ नर्स के पद पर भी भर्ती होनी है, ऑफिस सुपरिटेंडेंट के पद पर भी भर्ती होनी है, कैटरिंग सुपरवाइजर के पद पर भी भर्ती होनी है, इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर के पद पर भर्ती होनी है, मेस हेल्पर के पद पर भी भर्ती होनी है। तो बहुत सारे पद हैं, पूरी चर्चा होगी। और यहाँ पर ये कि ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है जिसमें नियमावली के बारे में जानकारी दी गई है, पदों की संख्या के बारे में जानकारी दी गई है, योग्यता के बारे में भी जानकारी दी गई। यहाँ पर नियमावली के बारे में जानकारी दी गई है, कौन कौन आवेदन कर सकता है, कौन कौन आवेदन नहीं कर सकता। और नीचे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें पद और योग्यता, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है एक वैकेंसी है यहाँ पर कंप्यूटर साइंस की 306 पद यहाँ पर बताया गया है। ये देखिए पीजीटी कंप्यूटर साइंस 306 पद हैं और क्लासिफिकेशन यहाँ पर लिखा ग्रुप बी और पे लेवल जो वेतनमान है पे मैट्रिक्स के हिसाब से लेवल आठ है, सैंतालीस हज़ार छः सौ से लेकर के एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये के बीच में आपको वेतन मिलेगा। और जो एज लिमिट है वो चालीस साल रखी गई है, पाँच साल की छूट भी दी गई है एक्स सर्विसमैन इत्यादि को। और यहाँ पर ये क्वालिफिकेशन है जिसे आप लोग देख सकते हैं पीजीटी के लिए MSc computer science IT MCA from recognised university अथवा एमई और एमटेक होना चाहिए कंप्यूटर साइंस से या आईटी से फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और साथ में बीएड भी हो यहाँ पर अनिवार्य किया गया है। एक और यहाँ पर सब्जेक्ट है पीजीटी के लिए, देख सकते हैं मेल फीमेल दोनों के लिए है और पदों की संख्या यहाँ पर इक्यानवे है 2023 के अनुसार। और यहाँ पर इसकी योग्यता लिखी है जिसे आप लोग देख सकते हैं। योग्यता यहाँ पर लिखी हुई है कि master of physical education M P Ed degree from recognised university और यहाँ पर थोड़ा सा एक्सपीरियंस वगैरह भी कहा गया है, यहाँ पर देख सकते हैं। और एक और सब्जेक्ट यहाँ पर लिखा हुआ है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर यहाँ पर लिखा है, छियालीस पद हैं और इसमें भी वेतनमान वगैरह वही है, चूंकि ये भी पीजीटी की ही वैकेंसी है, चालीस साल से ज़्यादा की उम्र नहीं होनी चाहिए। और यहाँ पर ये जो सब्जेक्ट है वो है post graduate teacher modern Indian language, तो भारतीय भाषाओं के बारे में है। और यहाँ पर लिखा कि master degree from recognised university with at least fifty percent marks in aggregate in the modern Indian language concerned. इसके साथ में बीएड भी मांगा गया है और proficiency in teaching in Hindi और इंग्लिश दोनों में पढ़ाने की योग्यता हो। इसमें एक चीज़ है, जैसे यहाँ पर लिखा पचास प्रतिशत जो पद हैं वो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट से भरे जाएंगे और पचास प्रतिशत जो पद हैं वो लिमिटेड डिपार्टमेंटल एग्जाम जो होता है उससे भरे जाएंगे। अब आ जाइए टीजीटी में। टीजीटी की वैकेंसी देख सकते हैं, कंप्यूटर साइंस के छः सौ उनचास हैं, काफ़ी ज़्यादा पद हैं। टोटल जो पद हैं वो लगभग साढ़े सात हज़ार हैं।
तो इसी तरीके से बहुत सारे जो पद हैं यहाँ पर दिए हुए हैं। और टीजीटी की अगर योग्यता आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, लिखा bachelor degree in computer application BCA हो विद्यार्थी, अथवा graduation in computer science from recognised university हो, अथवा बीटेक हो कंप्यूटर साइंस से या आईटी से। और नीचे यहाँ पर लिखा है कि pass the central teacher eligibility test C TET pass भी होना चाहिए, कंडक्टेड बाय सीबीएसई। और इसके साथ में यहाँ पर इन्होंने बीएड की डिग्री भी कहा है। तो टीजीटी में तो वैसे भी बीएड मांगा जाता है। और छः सौ उनचास पद जो है वो टीजीटी आर्ट के भी हैं, ये देखिए। और ये इसकी यहाँ पर योग्यता रखी गई है डिग्री इन फाइन आर्ट या क्राफ्ट फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, ये देखिए यहाँ पर। और टीजीटी फिजिकल एजुकेशन के भी तीन पाँच सौ पंचानवे पद मेल में है और छः सौ उनचास पद फीमेल में, काफ़ी ज़्यादा पद है, लगभग बारह सौ चवालीस जो पद है वो फिजिकल एजुकेशन के हैं टीजीटी में। और इसकी योग्यता यहाँ पर नीचे लिखा है, योग्यता मांगी गई है कि bachelor of physical education degree BPEd होना चाहिए बस। टीजीटी म्यूजिक के भी बहुत सारे पद हैं, ये देखिए आप छः सौ उनचास टीजीटी म्यूजिक के भी पद हैं और इसकी भी योग्यता इसमें एज लिमिट पैंतीस याद रखिएगा, इसमें थोड़ा सा अंतर है। और इसमें लिखा है a bachelor degree in music from recognised university provided that the music subject is studied in all three years of degree as main subject, मुख्य विषय के रूप में म्यूजिक होना चाहिए। और साथ में कुछ डिजायरेबल वगैरह लिखा हुआ है, जैसे कि working knowledge of English and Hindi और अदर रीजनल लैंग्वेज एक्सपीरियंस वगैरह रहेगा तो ठीक रहेगा। इसके बाद में छः सौ उनचास जो पद हैं वो स्टाफ नर्स के भी हैं, यहाँ पर ये देखिए लिखा है, इसमें भी वेतनमान वगैरह वही है। और लेवल सेवन है ये, इसमें थोड़ा सा कम है, चवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर के एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ है। पैंतीस साल से ज़्यादा की उम्र नहीं होना चाहिए। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पर लिखी है BSc in nursing from a recognised university institute और अथवा regular course in BSc nursing from recognised university institute. और इसके साथ में नंबर दो वाला जो है ये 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 चीज़ें अनिवार्य हैं। और रजिस्टर्ड होना चाहिए, रजिस्टर्ड एज ए नर्स और नर्स मिडवाइफ आर एन और R M with any state nursing council. नीचे यहाँ पर लिखा two and half years experience in minimum fifty bed hospital after acquiring first above. तो अगर ये डिग्री आपको मिल गई है तो आपके पास अनुभव भी होना चाहिए, ठीक है, ढाई साल का, और रजिस्टर भी होना चाहिए। पदों की संख्या काफ़ी अच्छी है और इसलिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। इसमें एक और अच्छा पद है ऑफिस सुपरिटेंडेंट, पाँच सौ चौरानवे पद हैं और इसमें इसका जो लेवल सिक्स है पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर के एक लाख बारह हज़ार चार सौ के बीच में ये वेतन मिलेगा। और प्रोबेशन दो साल का है। और ये यहाँ पर इसका इसके बारे में लिखा हुआ है कि पचास प्रतिशत का तो सीधा सीधा प्रमोशन होगा और पचास प्रतिशत का लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जाम होगा। तो इसमें वही विद्यार्थी, आप लोग जो नए विद्यार्थी वो आवेदन नहीं कर पाएंगे। किनका प्रमोशन होगा उसके बारे में जानकारी दी दी गई है और कौन लोग इसमें जो लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटेटिव एग्जाम होना है, कौन लोग भाग भाग ले सकेंगे, उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है। कैटरिंग सुपरवाइजर के भी छः सौ सैंतीस पद हैं, इसे आप लोग देख सकते हैं। ये ग्रुप सी में इसको रखा गया है। पैंतीस साल से अधिक के जो विद्यार्थी वो आवेदन नहीं कर पाएंगे। इसमें जो कैटरिंग वाला है, इसमें बैचलर की डिग्री होनी चाहिए होटल मैनेजमेंट की from an institute recognised by ministry of tourism, और अथवा भी है trade proficiency certificate in catering with a minimum of ten year service in defence service of regular establishment. तो जिसके पास ये डिग्री हो वे विद्यार्थी कैटरिंग सुपरवाइजर के लिए आवेदन कर सकते हैं। एक और इसमें पद है, चूंकि इसमें टीचिंग और नॉन टीचिंग के पद हैं, इसमें बहुत विभिन्न प्रकार के पद हैं, लेकिन जो भी पद है उसमें पदों की संख्या ज़्यादा है। जैसे जैसे टीजीटी में हर सब्जेक्ट नहीं है, पीजीटी में हर सब्जेक्ट नहीं है, लेकिन जो भी सब्जेक्ट है उसमें पदों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। पाँच सौ अंठानवे पद हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है क्लासिफिकेशन ग्रुप सी, यहाँ पर लिखा है अठारह से चालीस के बीच में विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं। इलेक्ट्रीशियन प्लम्बर के लिए इसको लेवल टू में रखा गया है, उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर के तिरसठ हज़ार दो सौ के बीच में मिलेगा। और वेतन और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में तीन चीज़ें हैं। दसवीं पास होना चाहिए, आईटीआई होना चाहिए और वो भी इलेक्ट्रीशियन से या वायरमैन से, और दो साल का इसमें एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। At least two year experience in electrical installation and wiring या प्लम्बरिंग। मेस हेल्पर के बारह सौ संतानवे पदों पर भर्ती होनी है, अठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ के बीच में वेतन में। और इसमें जो मैट्रिकुलेशन केवल हाई स्कूल मांगा गया है, और यहाँ पर हाई स्कूल के साथ साथ में पाँच साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए मेस का। और एनवीएस इसमें कुछ कोई स्किल रख सकता है, अपना कोई एक अलग एग्जाम ले सकता है। किस प्रकार का एग्जाम होगा वो उसके बारे में जानकारी नहीं दी गई। असिस्टेंट कमिश्नर का भी पद है अड़तीस पदों पर, इसको भी देख सकते हैं। देखिए ये विस्तृत नोटिफिकेशन आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा और वहाँ पर आप लोग आराम से देख लीजिएगा। अगर आपके अंदर योग्यता है तो आप लोग वहाँ पर आवेदन भी कर सकते हैं। बहुत सारे पद हैं। देखिए यहाँ पर असिस्टेंट कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेशन का भी एक पद है, असिस्टेंट कमिश्नर फाइनेंस का भी एक पद, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के भी यहाँ पर दो पद, सेक्शन ऑफिसर के भी अट्ठारह पद हैं। एडमिनिस्ट्रेशन में ही देख सकते हैं आप लोग। Section officer finance and accounts का भी ग्यारह पद है, लीगल असिस्टेंट का एक पद, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर एएसओ के पचपन पद है, पर्सनल असिस्टेंट के यहाँ पर पच्चीस पद है, कंप्यूटर ऑपरेटर के यहाँ पर आठ पद है, स्टेनोग्राफर के भी यहाँ पर उनचास पद हैं। और इसमें वेतनमान और बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं, आयु वगैरह लिखा है और प्रत्येक पद के आगे यहाँ पर योग्यता भी लिखी है। जैसे स्टेनोग्राफर में लिखा बारहवीं पास होना चाहिए और स्किल टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट किस तरीके का होगा उसके बारे में जानकारी दी गई। तो अभी ये नोटिफिकेशन निकला है, लेकिन अभी आवेदन किस तारीख से होंगे इसके बारे में जानकारी नहीं दी गई है। इसके बारे में बहुत जल्द जानकारी दी, दी जाएगी। लिखा है दैनिक जागरण समाचार पत्र की ये न्यूज है, लिखा है कि बहुत जल्दी इसके लिए लिंक एक्टिवेट कर दी जाएगी। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।